Samsung market में back to back अपने नए स्मार्टफोन लेकर आ रहा है लेकिन वैसे तो company अपने premium स्मार्टफोन में इतने अच्छे features देती है लेकिन फिलाल में company ने एक latest smartphone launch किया है और यह है Samsung Galaxy M14 खास बात यह कि एक 5G smartphone है और परसली इस phone का जो एक point मुझे बहुत पसंद आया है वो है इसका design तो best part यह है कि यह phone आता है 15,000 रुपे के price segment में और design इसका आपको देखने में बिलकुल लगी का Samsung Galaxy S23 की तरह तो phone की खास बात यह है कि देखने में तो एक premium look है और features भी बहुत amazing है इस phone में company ने कुछ ऐसे features दिये है जो आम तोर पे हमें premium smartphones में देखने के लिए मिलते थे So hi I am Mohini और आप देख रहे हैं NBT TechEd So आज इस video में हम Samsung Galaxy M14 के कुछ ऐसे highlighted features के बार में बात करेंगे So अगर आप इस phone का इस्तमाल कर रहे है या इसको खरीदने की planning कर रहे है तो इस video को end तक जरूर देखे क्योंकि इस video में आज हम उन features की बात करेंगे जो mainly आपको किसी review और unboxing में देखने के लिए नहीं मिलेंगे और यह features company ने इसमें inbuilt दिये है तो अगर आप भी explore करना चाहते हैं बहुत जादा कुछ इस phone के बारे में जानना चाहते हैं तो इस video को end तक जरूर देखे Samsung Galaxy M14 का जो एक feature मुझे बहुत इंट्रेस्टिंग लगा है वो है के call background को लेकर तो उसके लिए आपको settings में जाना है और यहां पर search करना है calls तो यहां पर आपको a call background feature मिल जाएगा तो इस feature के जरिया आप अपने calling जब आपके पास आती है तो आप background में कोई भी wallpaper के साथ-साथ videos को भी लगा सकते है तो Samsung ने इस phone में दो नए और videos को roll out कर दिया यहां पर जाके आप इसको अपने हैसाब से कस्टमाइज कर सकते हैं साथी कंपनी ने आप एक AR Studio टाइप का एक नया जो ही video feature आप देख सकते हैं यह roll out किया है तो इसको आप set कर सकते हैं इसमें sound effect भी दिया गया है तो यहां पर simply जाके आपको set as call background करना है तो जब भी आपके phone पर calls आएंगी तो इस तरीके को इस animated video आपको showcase होगी तो यह feature मुझे इसका बहुत interesting लगा है इस phone में जो दूसरा और बहुत interesting feature दिया गया है वो है इसके widgets को लेकर तो यहां पर press hold करके आप रखेंगे तो आप अपना कोई भी परसनला widget इसमें create कर सकते हैं उसके लिए आपको create stack पे click करना है जैसे कि अगर आप battery देखना चाहते उसका widget create करना चाहते है तो उसके अपको click करना है और इस तरीकी का एक जो widget है वो create हो जाएगा और इसमें आपको अपने phone की charging और multiple devices जो आपने connect की हुई है वो भी आपको इसमें showcase होगी तो यह वाला जो feature मुझे बहुत अच्छा लगा है इसके लिए simply आपको बस battery पर प्रे प्ले होगी तो इस phone में एक और ऐसा खास feature है जो आपके लिए बहुत यूसफुल हो सकता है उसके लिए आपको simply settings में जाना है तो यह feature वो है जैसे कि अगर आप call पर बात कर रहे हैं आपके पास calls आती है उसमें क्या होता है एकदम से calling का a pop-up आजाता है इसकी वज़से आपके पाटन दिया गया है जिसे अगर आप कोई भी अप का स्टमाल करें तो आपके जो का जो को इस तरीकी सरे कर सकते हैं जिसे आपको पॉण पर बात भी कर सकते हैं तो इसके लिए सिंपली आपको अपको call settings चले जाना है और यहाँ पर जाकर आपको यहाँ एक फीचर म तो एक mini window create हो जाएगी जिसमें आपको सारी calling information दिखेगी और जिससे आप बात कर रहे हैं वो भी आपको showcase होगा और साथ ही आप multitasking करते हुए फोन का इस्तमाल भी आराम से कर सकते हैं और अगर आपको full screen चाहिए या small pop-up चाहिए तो यहां पर और दो options भी आपको मिलते हैं एक और feature जो Samsung Galaxy M14 में दिया हुआ है वो ऐसी camera में camera में आप जाएंगे और यहां पर more पर click करेंगे तो यहां पर pro mode दिया हुआ है इस पर जब आप click करेंगे तो इसमें बहुत सारे advanced features दिये गा है जिन से और अच्छे तरीके से अपने सारे pictures, videos को customize कर सकते हैं इसमें सारे features दिये गए हैं जो mainly DSLR में आपको मिलते हैं तो उसे किया होगा जो आपको camera experience और better होगा और इनको आप try करके और अच्छे pictures click कर सकते हैं इस phone में इक बहुत basic से settings है जो आवाम तोर पर सभी phones में होती है लेकिन user को इसके बारे में नहीं पता होता है और वो है call recording को लेकर तो इसके लिए simply आपको dial pad पे चले जाना है और यहां पर आपको three dot function मिलेगा इसमें आप क्लिक करेंगे settings पे और यहां पर आपको option मिलेगा record calls का तो यहां पर आपको option मिलेगा call records का तो ऐसे में कर आप चाहते है कि calling के बाद आपके पास notification ना आए कि आपने उस call को record किया है तो इसे आप यहां पर off कर सकते हैं यहां पर साथ में अपनी सारी calls को record करना चाहते है तो यहां पर आप एक auto record call feature भी मिलता है इसके साथ ही recorded call जित्ते भी आपके होंगी वहां पर आप अपनी history देख सकते हैं और इसके अलाबा यहां पर आप पुरानी recordings को डिलीट करना चाहते हैं तो उसके लिए भी आप एक option मिलता है तो यह आप call recording से लेकर कोई भी information देखना चाहते हैं तो आप सीधे dial pad पर जाके देख सकते हैं इसके लिए आपको बार-बार settings बजाने की ज़रत नहीं होगी तो यह थे Samsung Galaxy M14 में मिलने वाले बहुत ही इंट्रेस्टिंग से highlighted features तो अगर आपने अभी तक इनका इस्तमाल नहीं किया है तो तुरन जाए और इनको एक बार ट्राय करके जरूर देखे साथी इस वीडियो को उन लोग के साथ जरूर शेयर करें जो Samsung lovers है या आपके कोई family या friends में कोई इस phone का इस्तमाल कर रहा है तो उनके साथ भी इस वीडियो को जरूर शेयर करें इसको लाइक करना ना भूले अगर आप भी Samsung Galaxy M14 की किसी ट्रिक के बारे में जानते हैं तो हमें comment section में जरूर बताए और हमारे इस चैनल NBD TechEd को भी subscribe करें